यथा प्रकाशयत्येकः। कृतस्नं लोकमिमं रविः। क्षेत्रं क्षेत्री तथा कृष्णम्। प्रकाशय, प्रकाश, प्रकाशयति भारत। तो भगवान यहाँ पे एक उदाहरण से समझा रहे हैं कि किस प्रकार से आत्मा अपनी चेतना के प्रकाश के द्वारा पूरे शरीर को चेतनीभूत करती है। जैसे एक माइक को करंट इलेक्ट्रीफाई करता है। तो देखिए, यथा प्रकाशयत एकः कृतस्थम लोकम इमं रवि। कृतस्नम का होता है सभी सभी लोकों को जिस प्रकार से एक रवि रवि का मतलब सूर्य, पूरे अपने प्रकाश से प्रकाशित करता है। ये लाइन समझ में आ रही? पहली वाली तो बहुत आसान है। अब इसमें देखने वाली बात क्या है? रवि एक है, सूर्य दिन, प्रकाश देने वाला सूर्य एक है और वह स्वयं प्रकाशवान है, वह किसी दूसरे के द्वारा प्रकाश नहीं देता है। समझ पा रहे हैं? और वह सारे लोगों को जो स्वयं प्रकाश देने में समर्थ नहीं है, उनको प्रकाश देता है। ये तीन पॉइंट समझने हैं। सूर्य का अपना प्रकाश होता है, सूर्य अकेला ही सबको प्रकाश देता है और लोगों, अन्य लोगों में सामर्थ्य नहीं है। जैसे जहाँ पर रेड है उसको उसको आगे चेंज करते हैं। हाँ, अन्य लोगों में सामर्थ्य नहीं है कि वह, यस कंटिन्यू, अन्य लोगों में सामर्थ्य नहीं है कि वह स्वयं प्रकाश दे सकें। क्या पृथ्वी स्वयं अपना प्रकाश दे सकती है? चंद्रमा दे सकता है? नहीं दे सकता है। तो सूर्य सभी को प्रकाशित करता है। ये समझ में आ गया? तो यानी कि जितने भी लोक हैं, लोक लोकांतर जितने भी हैं, वह क्षेत्र स्थानीय हैं। जैसे वो वो शरीर से उसकी उपमा दी जा रही है और सूर्य की उपमा आत्मा की उपमा सूर्य से दी जा रही है। तो उसी प्रकार से क्षेत्र को क्षेत्र को क्षेत्री क्षेत्री कौन है? आत्मा। वह पूरे क्षेत्र को अपने प्रकाश से प्रकाशित करता है, अपनी चेतना से चेतनीभूत करता है। चेतनीभूत करता है मतलब ऐसा लग रहा है कि शरीर में चेतना व्याप्त है या शरीर ही चेतनामय है, कॉन्शियस है, लेकिन शरीर कॉन्शियस नहीं है। चेतना आत्मा की वजह से आ रही है। और प्रभुपाद उसको बहुत सिंपल तरह से समझाएँगे, जब आत्मा चली जाती है तो किसी भी तरह से हम वापस शरीर में चेतना का निर्माण नहीं कर सकते। तो आत्मा कहाँ से आ रही है? सॉरी, चेतना कहाँ से आ रही है? आत्मा से। और आत्मा में चेतना कहाँ से आ रही है?
खुद से। मुझे पता था यही उत्तर आएगा कि परमात्मा से। आत्मा में चेतना स्वयं है, चेतनामय है, ज्ञानमय जैसे बताया था ना मैंने, उसी प्रकार से। यस, कभी-कभी उत्तर ऑब्वियस होते हैं लेकिन उसका वो उत्तर सही नहीं होते हैं। ये समझ में आ रहा है? ऑब्वियस, हाँ इसका उत्तर तो यही होगा। जैसे और प्रश्न को बोला भी इसी प्रकार से जा रहा है ताकि आप वही उत्तर बोल दें, लेकिन वो उत्तर है नहीं, स्वयं ज्ञानमय है। ठीक है। हे भरतपुर, हे भरतपुत्र, जिस प्रकार सूर्य अकेले इस सारे ब्रह्मांड को प्रकाशित करता है, उसी प्रकार शरीर के भीतर स्थित एक आत्मा सारे शरीर को चेतना से प्रकाशित करता है। अब इसको समझना और भी मुश्किल नहीं है। जैसे यहाँ पे एक ट्यूबलाइट है और ट्यूबलाइट पूरे रूम को रोशनी दे रही है। यहाँ तीन ट्यूबलाइट है, मुझे पता है आप ये कहेंगे, लेकिन इसलिए मैं बंद नहीं करवा रहा हूँ। लेकिन एक सीधी बात है, अगर मान लो एक बल्ब होता या एक ट्यूबलाइट होती तो पूरे रूम को प्रकाशित कर रही है। बहुत सिंपल सी बात है। और अब इसको आप कैसे अनुभव कर सकते हैं? अपने हाथ का आप स्पर्श करें तो आप स्पर्श का अनुभव करते हैं। आप पांव तक पहुंच जाइए, पांव को स्पर्श करिए तो आप स्पर्श का अनुभव करते हैं। सर को आप छूइए तो आप स्पर्श का अनुभव करते हैं। तो अनुभव समझ रहे हैं, अनुभव किसकी वजह से हो रहा है? आत्मा की चेतना की वजह से हो रहा है। ये बात बोल रहे हैं। गीता भूषण टीका, यह आत्मा शरीर के गुणों से दूषित नहीं होता, अपने अपितु अपने गुणों से शरीर का पोषण करता है। जिस प्रकार से एक सूर्य पूरे जगत को प्रकाश देता है, उसी तरह से क्षेत्रीय जीव, क्षेत्रीय मतलब जो क्षेत्र को जानने वाला जीव, पूरे क्षेत्र अर्थात शरीर को नख से लेकर शिख तक अपनी चेतना के द्वारा प्रकाश अर्थात चेतना प्रदान करता है। और चेत, फिर वैसे मैं समझाऊंगा आपको बात, जब मैं पूछूं अगर कि क्या इस पंखे में करंट है, बिल्कुल है। क्यों? आपको दिख रहा है क्या? मूव कर रहा है। तो मूव कर रहा है तो, तो पंखे का मूवमेंट देख रहे हैं ना आप, करंट कैसे देख पा रहे हो? बिना इलेक्ट्रिसिटी के पंखा मूव नहीं कर सकता है। उसी प्रकार से भले ही हम आत्मा को नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन ज्ञान के द्वारा, जिस प्रकार से आप ज्ञान के द्वारा देख पा रहे हो कि पंखा करंट की वजह से चल रहा है। नहीं समझ में आ रही बात? प्रभुपाद जी बताते हैं कि पहले जमाने में जब वो छोटे थे, वो क्या होता, ग्रामोफोन कहते हैं, ग्रामोफोन कहते थे जो ग्रामोफोन कहते थे ना, उसमें एक डिस्क लगी रहती थी और वो आवाज आती थी। तो प्रभुपाद जी इसमें कहते हैं, एक बार मुझे स्मरण आ रहा है इस प्रकार से, वो सोचते थे कि इसके अंदर कोई भूत बैठा है और वो गा रहा है।
ग्रामोफोन समझ रहे हैं ना, बचपन में एक, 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 एक भोपू लगा रहता था, तो आवाज़ आती थी, तो प्रभुपाद जी सोचते थे इसमें मतलब बचपन बच्चे के रूप में कि इसके अंदर कोई भूत बैठा है और उसको गा रहा है, लेकिन उसको भूत नहीं बैठा हुआ है। तो हाँ, खाली मैं कह रहा हूँ कि जो अज्ञान में है व्यक्ति वो सोचेगा कि शरीर, शरीर जो है वह चेतना से युक्त है, जबकि शरीर चेतना से युक्त नहीं है। कभी आपने किसी भी अपने रिश्तेदार के मृत शरीर को देखा है? कुछ अजीब सा लगता है?
ये लगता है कि शरीर तो पूरा है लेकिन आत्मा ना हो।
नहीं, आत्मा नहीं है, लेकिन आप कुछ उसमें परिवर्तन देखेंगे, एकदम तुरंत उस क्षण भी अगर आप देखें तो आपको वो अलग दिखाई पड़ेगा, है ना? कुछ अलग से दिखाई पड़ेगा कि कुछ, कुछ चला गया है कि नहीं। बिल्कुल मान लो ये, ये गाल वाल बिल्कुल वैसा रहे, हाँ रौनक शब्द दिखाएँगे, यस, एक चमक चली, और आँखों में जब चमक देखते हैं वह भी आत्मा की वजह से आप दिखाई पड़ रहा है। समझ रहे हैं मेरी बात? ठंडा पड़ना तो आगे की बात है। <laughs> ठंडा तो आप यहाँ एसी में लेटे रहेंगे तो थोड़ी देर बहुत ठंडी हो जाएगी, लेकिन मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। तुरंत मान लो कोई मरे और तुरंत देखो उसको, एकदम स्वस्थ मरा है, मतलब कोई कोई कठिनाई नहीं, शरीर में कोई खरोच नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो भी आप देखेंगे कि कुछ चला गया। और उस तत्व को हम नहीं समझते हैं। ये हम मतलब समझते हैं, मतलब समझने का प्रयास नहीं करते। एक मेरे स्टूडेंट की आज नौकरी लग गई तो बड़ा खुश होकर बता रहा था, खुश होकर बता रहा था। मैंने कहा कितनी देर हमारा ट्रेनिंग कितनी देर से कितनी देर तक होगी, सोचेंगे आप मिलिट्री में की ट्रेनिंग कितनी तक होती है? आप लोग सोच रहे होंगे प्रभु जी कल डांट रहे हैं हमें छह बजे उठने के लिए क्यों डांट रहे हैं, हमें चार बजे उठने के लिए क्यों डांट रहे हैं। पता है ट्रेनिंग कितने बजे से कितने बजे तक होती है मिलिट्री में? आपकी भी शायद ऐसे वही होगी, सुबह साढ़े चार से लेकर दस बजे तक। आपकी भी ऐसे होती थी क्या? पता नहीं। आप बताते एयरफोर्स में फोर थर्टी से लेकर दस बजे तक, छह महीना नॉन स्टॉप फिजिकल ट्रेनिंग। मैं उसको बोला तुम्हें शर्म नहीं आती, इतनी मेहनत करते हो, बहुत ही चीजों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हो, हैं, और सोलह माला नहीं कर सकते आध्यात्मिक जगह जाने के लिए। कर रहा था वो, कह रहा हाँ प्रभु शर्म तो आ रही है लेकिन क्या करूँ। <laughs> इस प्रकार से। तो अब देख रहे हैं कि केवल शरीर पोषने के लिए व्यक्ति कितनी मेहनत करने के लिए तैयार है। और हम लोगों को कभी सोच रहे हैं हम लोग कितनी कम मेहनत करने के लिए बोला गया है? केवल सोलह माला जप करो, कम से कम चार नियमों का पालन करो और भगवत प्राप्ति कर ले। आश्चर्य होता है कि फिर भी लोग इसमें, आप लोग तो भक्त हो, भक्ति कर रहे हो, लेकिन कभी नहीं सोचना चाहिए कि हमें कोई भी तपस्या करनी पड़ रही, कुछ भी तपस्या नहीं करनी पड़ रही। वेदांत सूत्रकार कहते हैं गुणाद व लोकवद, गुणाद व आलोकवद। जिस प्रकार से एक अग्निपुंज अपने प्रकाश से पूरे कमरे में प्रकाश देता है, उसी प्रकार से आत्मा पूरे शरीर में अपने गुणों के द्वारा व्याप्त रहती है। ध्यान देना होगा कि आत्मा का साइज कितना है, बाल के अग्रभाग का दस हजारवां हिस्सा। अभी क्या आपको चमत्कार करने वाला नहीं लगता? और बड़ा इंटरेस्टिंग है, अगर आप ब्रह्मांड की बात करें तो ब्रह्मांड के परिमाण में सूर्य का परिमाण कितना है? ब्रह्मांड को पूरा अगर देखा जाए तो उसके क्या कहेंगे, अगर उसके आयात में, आयतन बोलते हैं, आयतन बोलते हैं, वॉल्यूम, आयतन ना, जितना बड़ा ब्रह्मांड है उसके कंपैरिजन में सूर्य कितना बड़ा है? बहुत छोटा है, लेकिन सूर्य पूरे ब्रह्मांड में अपने प्रकाश को देता है। ये भी बड़ा अच्छा उदाहरण है। उसी प्रकार से आत्मा हृदय में है, एकदम हृदय के पास एक, एक ही स्थान में रहती है, लेकिन अपनी चेतना के द्वारा पूरे शरीर में व्याप्त रहती है, भले वो बहुत छोटी हो। और ये बहुत आश्चर्यजनक बात है। साहिल, आपको लग रहा है सही बात? यस। और चेतना का एक और गुण है जिसे कहते हैं ज्ञान शक्ति। किसी को याद है कि ज्ञान शक्ति का अर्थ क्या बताया गया था? अब तो, अब तो समझ ही गए होगे, याद ही हो गया। माइक पे बताइए, माइक चलने लग गया है। यस। ज्ञान शक्ति का अर्थ क्या है?
मैं हूँ, मैं दूसरों से अलग हूँ।
वेरी नाइस। मैं हूं, ये अवेयरनेस कि मैं एग्जिस्ट करता हूं और मैं अन्यों से भिन्न हूं, ये कितनी विशेष शक्ति है, है ना सचिन? आपका नाम साहिल है, कैसे पता आपको? हाँ नहीं, ये तो ठीक है, लेकिन कैसे पता आपको? आप समझ पा रहे हैं कैसे मालूम चल रहा है? साहिल आप सचिन हो, कैसे पता आपको? हाँ, बुद्धिमान हो गया है। यस, ज्ञान शक्ति के द्वारा कि आप समझ रहे हैं कि आप साहिल नहीं हैं, आप शिव कृष्णदास नहीं हैं, और इसको हम बहुत आसान समझते हैं बात, लेकिन ये बड़ी विशेष बात है। मैं इसको कई बार रिपीट करता हूं, ये विवेक होना चाहिए कि भौतिक क्या है और आध्यात्मिक क्या है। जब तक ये विवेक डेवलप नहीं होगा हम भक्ति में प्रगति नहीं कर सकते। यहाँ पे कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको उस समय कोई कष्ट नहीं हो शरीर में, इस शरीर में, मतलब इस शरीर में आज के दिन में कोई कष्ट नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ओके, हाथ खड़ा करने की जरूरत नहीं है, कुछ ना कुछ है। अब इसको अपने शरीर का कष्ट देखिए, अपना कष्ट नहीं, इसका अभ्यास करना होगा, क्योंकि कष्ट आने बंद नहीं होंगे, हमें अपने एटीट्यूड चेंज करने होंगे। भक्त बनने के बाद हम केवल अपना एटीट्यूड चेंज कर सकते हैं। मैं आप प्राय देख रहे हैं, प्राय रोज ही इस बात को बोल रहा हूं, कष्ट आने बंद नहीं होंगे, हमें अपना एटीट्यूड चेंज करना होगा, और उस एटीट्यूड को चेंज करने से, मनोवृत्ति को चेंज करने से बहुत बड़ा लाभ होता है। जब भक्त के जीवन में कष्ट आते हैं, अगर उन्हें भगवान की कृपा मानता है तो वह भगवान के धाम जाने का अधिकारी बन जाता है। जैसे यदि हमारे पास कोई चेक आए और वो चेक को हम डस्टबिन में डाल दें, तो उस चेक का क्या फायदा होगा हमारे पास? कोई फायदा नहीं होगा। और अगर उस चेक को हम बैंक में लेके भुना दें, भुनाना समझते हैं बैंक में, कैश एंड कैश कर लें तो बहुत बड़ा फायदा होगा। उसी प्रकार से हमारा जो कर्म फल है, चाहे वो सुख के रूप में आए या दुख के रूप में आए, वह एक चेक के समान है। मान, समझ में आ रहा है? यदि उसको लेकर के रोने लगे, हम परेशान हो जाएं, ये सोचने लग जाएं भगवान तो मेरे पे बहुत क्या कहते हैं, क्रूर हैं, तो उसको हम भुना नहीं पाएँगे। लेकिन यही समझे कि भगवान की कृपा है और भगवान अपने असीमित बुद्धि से मेरा कल्याण करने के लिए मुझे इस विशेष परिस्थिति में रखे हैं, तो हम भगवान के धाम जाने के अधिकारी बन जाएँगे। ये बहुत सूक्ष्म बात है, सुना कई बार होगा लेकिन हृदय में हमें उतरती नहीं बात। हमेशा हम भगवान की इच्छा को समझ नहीं सकते हैं, लेकिन हमेशा हमको भगवान की इच्छा को स्वीकार करना चाहिए। ये बात समझ में आ रही है? ये बहुत गंभीर बातें हैं। आप नहीं आप, आपका प्रश्न करेंगे ना, ऐसा क्यों हो रहा है, मुझसे ऐसा बर्ताव क्यों कर रहे हैं, ये ऐसा क्यों हो रहा है, ये व्यक्ति ऐसा क्यों कर रहा है, मैं ऐसी ऐसी सिचुएशन में क्यों, मैं ही ऐसी ऐसी परिस्थिति में क्यों हूँ, इसको आप नहीं समझ सकते हैं। लेकिन ये याद रखें कि भगवान हमारे सुहृद हैं और स्पेशली भक्तों के तो हमेशा कल्याण के बारे में सोचते हैं, भले ही भक्त इस समय उस स्थिति को नहीं समझ पा रहा, और जरूरी नहीं कि अन्य भक्त भी समझ पाए कि ऐसा उसके संग क्यों क्या हो रहा है, लेकिन ये जरूर ध्यान रखना चाहिए कि ये कष्ट मेरे शरीर के हैं, ये इससे मेरा कोई संबंध नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जब तक हम इस, हमको प्रयास करना होगा कि हम शारीरिक चेतना से बाहर निकलें। तात्पर्य, चेतना के संबंध में अनेक मत हैं। यहाँ पर भगवद गीता में सूर्य तथा धूप का उदाहरण दिया गया है। जिस प्रकार सूर्य एक स्थान पर स्थित रहकर ब्रह्मांड को आलोकित करता है, उसी तरह आत्मा सूक्ष्म रूप कण शरीर के हृदय में स्थित रहकर चेतना द्वारा शरीर को आलोकित करता है। तो बहुत आसान है समझना। इस प्रकार चेतना ही आत्मा का प्रमाण है, जिस प्रकार धूप या प्रकाश सूर्य की उपस्थिति का प्रमाण होता है। ये बात अभी समझाई थी मैंने, जैसे करंट का प्रमाण क्या है कि पंखा चल रहा है, ये बात है। जब शरीर में आत्मा वर्तमान रहता है तो सारे शरीर में चेतना रहती है, किंतु जो ही शरीर से आत्मा चला जाता है तो ही चेतना लुप्त हो जाती है। इसे बुद्धिमान व्यक्ति सुगमता से समझ सकता है, लेकिन इतनी जल्दी सुगमता से हम बुद्धिमान बनती नहीं है। बुद्धिमान व्यक्ति सुगमता से समझ लेता है, लेकिन हम सुगमता से बुद्धिमान बनते नहीं है। आज मैं बहुत स्ट्रांग रिफ्लेक्शंस आ रहे थे कि इस जीवन में हम सभी लोग, वैसे ही हिरण्यकश्यप की शिक्षा है, हम सब लोग एक कैसे हैं, जैसे होटल में उस टाइम तो रेस्टोरेंट होते थे कि पता नहीं भोजनालय में कुछ समय के लोग बैठते हैं साथ में और फिर चले जाते हैं, या ट्रेन के समय कुछ साथ में बैठते हैं। हमारा कर्तव्य क्या होना चाहिए, जितने लोग भी हमारे साथ में उन्हें हम कृष्ण के बारे में बता करके कृष्ण की तरफ उत्थान कर सकें। बाकी हम किसी के सुख दुख को कम नहीं कर सकते, प्रयास भी करें तो ये। कई बार मैंने प्रयास किया, हृदय में इच्छा भी होती है कि हम किसी के दुख, मैं किसी के दुख की निवृत्ति कर पाऊं, लेकिन मैं कर नहीं पाता हूं। मैंने कई बार प्रयास किया। अब इनको कुछ ऐसे खुजली का प्रॉब्लम था, डॉक्टर को दिखाया दिखाया, हो ही नहीं रहा ठीक। तो यहाँ तक कि मैं अपने भी दुखों की निवृत्ति अपने प्रयासों से नहीं कर पाता हूं। पता नहीं आप इसको ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे।
अगर किसी को हम मदद कर सकते हैं तो केवल इसी तरह से कि उन्हें कृष्ण भावना भावित होने के लिए कुछ सुविधा दें, श्रवण कीर्तन के माध्यम से। बाकी हम किसी के सुख दुख को एक परसेंट भी कम नहीं कर सकते। जिसका अगर बच्चे का 104 डिग्री बुखार है तो 104 है, आप 103 नहीं कर सकते। दवा दे सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि दवा हमेशा ठीक चले ही। तो इस प्रकार से ये समझना चाहिए कि हमारा जो जगत में संबंध है, उसमें भौतिक संबंधों की बात कर रहे हैं, उसमें पूरा एब्जॉर्प्शन होना, ये हमारी चेतना के जो गुण है, उसको हम, हमको भुला देगा। हम भूल जाएँगे कि हम हैं कौन, केवल इसी चेतना में रहेंगे कि हम शरीर है। इसलिए बार बार सुनना और इस पर मेडिटेट करना आवश्यक है कि हम हम शरीर नहीं है। We are this we are not this body make sense अतएव चेतना पदार्थ के संयोग से नहीं बनी होती है। ये तो स्पष्ट है। प्रभुपाद आप सॉरी भगवान की बात को प्रभुपाद इस प्रकार से बता रहे हैं इंपॉर्टेंट कि देखिए, ये चेतना, ये जो प्रकाश है, ये आत्मा का है, ये भौतिक पदार्थों से बना हुआ नहीं है। ये बात बोल रहे हैं। और इसी पे आप पूरा आज साइंटिस्ट का जो विवेचना है, वो इसी बात पे है कि जीवों की सृष्टि एक विशेष तरीके से, रासायनिक तरीके से हो गई थी, लेकिन रसायन से आप कभी चेतना का निर्माण नहीं कर सकते हैं। यह जीव का लक्षण है। जीव की चेतना यद्यपि गुणात्मक रूप से परम चेतना से अभिन्न है, किंतु परम नहीं है, क्योंकि एक शरीर की चेतना दूसरे शरीर से संबंधित नहीं होती। किसकी बात कर रहे हैं ये? भगवान भी चेतना से युक्त हैं और मैं भी चेतना से युक्त हूँ। जैसे कि सूर्य की रोशनी की, के पास भी कुछ रोशनी होती है, वो भी तेजमय होती है और सूर्य भी तेजमय होता है। लेकिन सूर्य के प्रकाश में और छोटे से एक रश्मि किरण के, कर्ण के प्रकाश में अंतर है कि नहीं? मात्रा का अंतर है कि नहीं? गुणवत्ता की दृष्टि से वो एक है, यही प्रभुपाद कह रहे हैं। और ये बात, दूसरी बात ये कह रहे हैं कि मेरा प्रकाश, मेरी आत्मा का प्रकाश मेरे केवल शरीर तक सीमित है, इसलिए मैं केवल अपने शरीर के सुख और दुख का अनुभव करता हूँ। है कि नहीं? कई बार इस बात को बोल चुके हैं। लेकिन मैं किसी दूसरे के सुख दुख का अनुभव नहीं कर सकता हूँ। एक बार बहुत पहले, मुझे लग रहा है मैं बहुत छोटा था, तब एक सुबह के समय कोई योगी का इंटरव्यू आ रहा था और उनसे पूछा जा रहा था, क्यों भाई आप दूसरे को दुख कैसे निवृत्त कर लेते हो? पता नहीं क्या क्या बोल रहा था, मैं उसके अंदर प्रवेश कर जाता हूँ और उसका दुख समझ लेता हूँ और उसके बाद उसके दुख को काट देता हूँ। तो क्या क्या बातें बोलते हैं और लोग स्वीकार कर लेते हैं। हाँ, एक बात याद रखिए, देखिए संस्कार एकदम से मन में आ गया, मतलब कब का देखा था, बहुत बचपन का, बहुत बचपन का था, कोई कृष्ण भावना का ज्ञान नहीं था, लेकिन ऐसे ही कुछ बात मन में आ रही है। लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि इस प्रकार से लोग धोखेबाजी करते हैं, ये भगवद गीता के अनुसार ऐसा नहीं हो सकता है।
कुछ योगियों के पास सिद्धि होती है कि दूसरों की इंद्रियों से भोग प्राप्त कर ले, लेकिन दूसरे के सुख दुख को समझ नहीं सकते। कुछ कह रहे थे आप?
मुझे दूसरों के लिए प्रार्थना करना और दूसरों को दुख न करना क्या मतलब?
ये अच्छी बात है। प्रार्थना करने से तो भगवान प्रसन्न होते हैं। जब दूसरों के लिए प्रार्थना करे तो अच्छी बात है, लेकिन हमारी कोई सामर्थ्य नहीं किसी के दुख दुख को कम करना। अगर कोई कम करने वाला है तो भगवान है। अगर हम मान लीजिए कोई दुखी है, कोई भक्त दुखी है, तो हम उसके लिए प्रार्थना कर सकते हैं कि भगवान उसके दुख की निवृत्ति कीजिए, लेकिन हम किसी के दुख की निवृत्ति नहीं कर सकते। अब हम शुद्ध भक्त हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि भगवान हमारी प्रार्थना सुनेंगे, ठीक है ना। लेकिन परमात्मा जो आत्मा के सखा रूप में समस्त शरीरों में स्थित हैं, समस्त शरीरों के प्रति सचेष्ट रहते हैं। परम तथा तथा व्यष्टि चेतना में यही अंतर है। मैं समझ रहा हूँ, समझ रहे होंगे इस बात को आप लोग। हम एक दूसरे के सुख का अनुभव नहीं कर सकते हैं, लेकिन भगवान सभी के सुख दुख का अनुभव करते हैं, समझते हैं, बल्कि वो सृष्टि भी वही करवाते हैं प्रकृति के द्वारा। तो बहुत ईजी है, आई मीन इसमें कुछ समझाना नहीं है, ठीक है। एक बात प्रभुपाद यहाँ पे कहते हैं, एक जगह यहाँ पे मतलब भागवत में कहते हैं कि भगवान परमात्मा के रूप में हमारे शरीर को बिल्कुल ठीक तरह से जानते हैं, और ये फॉर्मूला मैं हमेशा अपना अप्लाई करता हूँ। तो जब भी कोई परेशानी हो तो भगवान की ही शरण जाना चाहिए। भगवान जानते हैं कि किस कारण से एक विशेष दुख मेरे जीवन में आया है। मैं तो इसको अप्लाई करता हूँ कि ये शरीर जब भी मेरे को बहुत परेशानी होती है और वो सॉल्व नहीं होती है, तो भगवान के सामने जाके प्रार्थना करता हूँ कि आप इस शरीर को जानते हो, इस शरीर में जो भी कष्ट है क्यों आ रहा है, इसकी निवृत्ति कैसे होगी, आप जानते हो, आप रास्ता दिखाइए ताकि मैं भक्ति ठीक से कर सकूं। बहुत सिंपल। मेरे जीवन में तो कई बार ऐसी प्रॉब्लम आती हैं जो ऐसा सोल्यूशन होता नहीं है, तो इसलिए बहुत सिंपल है। और, और तथाकथित लोग जो हेल्प करना जानते हैं, जो मुझे, जिन पे मुझे विश्वास होता है, उनके पास ये बुद्धि आ नहीं पाती। फिर कृष्ण कुछ रास्ता दिखाते हैं और ठीक हो जाते हैं। तो भगवान का आश्रय लेना चाहिए, भगवान प्रयास करना चाहिए, लेकिन आश्रय भगवान का लेना चाहिए, फिर भगवान रास्ता दिखा देते हैं, ठीक है। और अगर उनकी इच्छा नहीं होगी तो वो नहीं भी दिखाएंगे। अगर चाहते हैं कि हम उस प्रकार का दुख भोगें तो ठीक है, भोगेंगे, फिर क्या कर सकते हैं, फिर कुछ कर भी नहीं सकते। अगर भगवान ने चाहा कि हमें दुख प्राप्त होना है तो फिर आप कुछ कर भी नहीं सकते, वो हमारे लिए अच्छा और उनको भोगना ही पड़ेगा उसको। आप कह सकते हो कि आपके कर्म हैं, सत्य है, लेकिन ये एक्चुअली कर्म है नहीं वास्तविक रूप से। भगवान कर्मों का नाश कर देते हैं, लेकिन उन कर्मों का नाश नहीं करते जो हमारे लिए अच्छे हैं। तो ये भगवान की कृपा है। इसको जीव गोस्वामी पाद कहते हैं। जैसे आपको मैंने पहले भी बताया है कि रेशम का धागा अगर आप जला दीजिए तो फिर भी उसके इंप्रेशंस रह जाते हैं राख रूप में। तो भक्तों के जीवन में कर्माभास होता है, कर्म नहीं होता है, कर्माभास मतलब भगवान की सीधी अध्यक्षता में उनको कर्म मिलते हैं।
जैसे थोड़ी विनोद की बात है, मेरी मेरी जन्मपत्री में लिखा था कि मैं अधिकारी बनूँगा, तो मेरी माताजी बड़ी खुश थी कि लड़का हमारा अधिकारी बना। क्यों माताजी खुश थी कि नहीं? <laughs> लेकिन और, और वाकई बन भी गए, एनटीपीसी में बन गए थे हम, एकदम आराम से जॉब लग गया था, कुछ भी नहीं। लेकिन और जब मैंने यहाँ ज्वाइन किया तो मैं न्यू भक्ता था, इनिशिएशन भी नहीं हुआ, तब से टेंपल कमांडर है, मैनेजर है मंदिर के, आज बारह साल हो गए। पूरी हिस्ट्री, बड़ा झगड़ा हुआ था कि भाई ये न्यू भक्ता है, व्हाइट में है, इसको कैसे मंदिर का मैनेजर बना दिया, ये तो वृंदावन, वृंदावन में इंटरनेशनल सेंटर में ऐसा तो आज तक कभी नहीं हुआ। ये हमारा कुछ अब समझ रहे नहीं, कर्म को भगवान कृष्ण कर्म बना देते। जैसे हमारे एक और भक्त हैं जिनके बारे में मुझे पता था कि पता चला कि मार्केटिंग में बहुत तेज है, तो अब वह कृष्ण भावना का प्रचार कर रहे हैं। तो बाह्य रूप से अगर कर्म है मार्केटिंग का, तो मार्केटिंग का कर्म नहीं खत्म किया भगवान ने, क्यों? कृष्ण की मार्केटिंग करो। तो बाह्य रूप से ऐसा लगेगा कि वो कर्म चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन वो कर्म नहीं, वो कृष्ण की कृपा से हम चल रहे हैं। एक भक्त हैं जिनको 45 साल में मर जाना चाहिए था, आपके पीछे बैठे हैं और अभी भी बैठे हैं। <laughs> है कि नहीं? हाँ। <laughs> मेरी माता जी की जन्मपत्री में लिखा हुआ था कि 45 साल में मर जाएँगी, देखो अभी क्लास सुन रही है। <laughs> 17 साल अभी तो बहुत चलने वाली। तो ये देख, ये दिखाता है कि भाई उनको जीना था। अब ये बता रही थी कि किस प्रकार से इनको ट्यूमर था ना, क्या था पेट में आपके, और डॉक्टर को आश्चर्य हो रहा था कि आपको, आप ऑपरेशन कराने के लिए आ गए, आपको दर्द क्यों नहीं हो रहा है। उस दिन भी 25 माला ना, कितने माला, इक्यावन माला, इक्यावन माला जप करके गई। तो ये दिखाता है कि भक्त के जीवन में जो भक्ति के विरोधी चीजें हैं, भगवान स्वयं उसको नष्ट करते हैं। अब ट्यूमर आना था तो आना था, लेकिन उसे भक्ति डाउन नहीं हो रही है। मेरी बात तो समझ में आ रही है। तो इसलिए शरीर में कष्ट आएगा, ये आएगा ही, लेकिन भक्ति डाउन नहीं होगी। भगवान पे विश्वास रखना चाहिए। भगवान कभी भी अपने भक्तों का गलत नहीं सोचते। अब वो अलग बात है कि हम उसको समझ नहीं पा रहे। ये बार बार और जब अच्छे से करते रहिए, करते रहिए, भी विश्वास होता ही जाएगा कि ये जैसे हम लोग, हम बिल्कुल ही शरीर नहीं है एकदम। ये आज जब करते समय बार बार ये बात आ रही थी, गदाग्रज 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 मतलब समझते हैं, गद मतलब बीमारी, गद मतलब बीमारी, अग्र मतलब सामने और जा मतलब उपस्थित हो जाना। तो गदाग्रज मतलब भगवान का नाम है जो अविद्या, जीव की अविद्या रूपी बीमारी के सामने उपस्थित होकर के उसको नष्ट कर देता है। तो ये हरे कृष्ण मंत्र बार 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 उच्चारण करते रहे, या विद्या नष्ट होगी, दिल बिल्कुल समझ में आएगा कि हम लोग सिर्फ स्वप्नवत अपने आप को शरीर मान रहे हैं और इसकी परेशानियों से बहुत परेशान है। इसीलिए बार बार इस ज्ञान को सुनना बहुत जरूरी है कि मैं शरीर नहीं हूं, मैं आत्मा हूं। मुझे बहुत दुख होता है, मैंने कितनी बार देखा अपने आईआईटी के मित्रों को, और वो केवल भौतिकता में लिप्त होते चले गए, और क्या प्राप्त हुआ उनको?
भले आपको यहाँ पे लगता हो कि यहाँ पे हम कोई बहुत बड़े प्रोफेसर बन गए या ये बन गए, कितना मनुष्य जीवन का कितनी बुद्धि का उपयोग हम उन भौतिक वस्तुओं को इकट्ठा करने में लगते हैं जिसका कोई वैल्यू नहीं है। एनीवेज क्षेत्र क्षेत्र, अगला श्लोक पढ़ेंगे। क्षेत्र क्षेत्रज्ञयोरेवम्
क्षेत्रक्षेत्रज्ञयोरेवम्
अंतरम ज्ञान चक्षुषा
अन्तरं ज्ञानचक्षुषा।
भूत प्रकृति मोक्षम च।
भूतप्रकृतिमोक्षं च।
ये विदुर्यान्ति ते परम।
ये विदुर्यान्ति ते परम्।
क्षेत्र क्षेत्रज्ञोर एवं एवं मतलब इस प्रकार। अंतरम मतलब भेद को। क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के भेद को जो इस प्रकार से ज्ञान के चक्षु से देखता है। समझ में आ रहा है? ज्ञान का चक्षु समझाया था ना मैंने आपको? जैसे आप ज्ञान के द्वारा देख रहे हैं कि ये पंखा है और पंखे में करंट है, इसलिए चल रहा है, लेकिन करंट नहीं दिख रहा है। और भगवत गीता के इस तेरहवें अध्याय के द्वारा हमें ज्ञान प्राप्त होता है और उसके द्वारा व्यक्ति समझ पाता है कि मैं क्षेत्री हूँ और ये शरीर मेरा क्षेत्र है। मेरे हृदय में उत्पन्न होने वाले इच्छा, द्वेष, राग इत्यादि ये सब क्या हैं? ये इस क्षेत्र के विकार हैं, ये मैं नहीं हूँ। कई बार इसको रिपीट कर चुके हैं ताकि ये बात समझ में आ जाए। समझ में आ जा रहा है? <laughs> मैं इस, मेरे मन में जो आने वाले राग, द्वेष इत्यादि जो कुछ भी है, उससे मेरा कोई सरोकार नहीं है। तो ये ज्ञान चक्षु से व्यक्ति समझे, भूत प्रकृति मोक्षम, भूत मतलब जीव और प्रकृति मतलब भौतिक प्रकृति। तो जीव और जीव का प्रकृति से मोक्ष कैसे हो, इस साधन को जानता है। ये विदु मतलब जो लोग जानते हैं, यान्ति ते परम, वो सब परम स्थान भगवान के धाम को जाते हैं। क्या चीजों को जानते हैं आप? क्षेत्र को जानते हैं, क्षेत्रज्ञों को जानते हैं, मतलब भगवान और परमात्मा और आत्मा को जानते हैं, और ये जानते हैं कि जीव कैसे प्रकृति से मुक्त होगा, कैसे उसे दिव्य ज्ञान प्राप्त होगा, तो ऐसे व्यक्ति भगवान के धाम जाते हैं। मैं बहुवचन का प्रयोग कर रहा हूं कि एक वचन का? यान्ति शब्द क्या है? बहुवचन, यानी कि सबके लिए पॉसिबिलिटी है। ऐसा नहीं कि केवल एक व्यक्ति ही जाता है, बहुत सारे जाते हैं। इसका मतलब, अच्छा एक और बात है, भगवान ने देखा है लोगों को जाते हुए इससे पहले?
समझ रहे हैं? जैसे आज एक भक्त आ रहे, आए थे, कुछ उनको परेशानी थी तो चर्चा हो रही तो मैंने कहा, भाई देखो, आपकी समस्या का समाधान मैं जानता नहीं, हम ट्राई कर रहे हैं। लेकिन भगवान जो यहाँ सोल्यूशन बता रहे हैं कि वो ट्राई ट्राई करने के लिए बोले, ट्राई करो, हो सकता पहुँच जाओ, हो सकता नहीं पहुँच जाओ। हिट एंड ट्रायल नहीं है, ये एकदम सीधी बात है। अगर भगवत गीता के इस तेरहवें अध्याय को हम समझते हैं, इस ज्ञान को समझते हैं, तो निश्चित रूप से जैसे अन्य लोग भगवान के धाम गए, वैसे हम भी भगवान के धाम चले जाएँगे। और हमारे संग एक परेशानी है कि हम सोचते हैं कि कुछ एडजस्टमेंट करके हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अपने मनोवृत्ति को चेक किया है कभी आपने? हमें लगता है ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बस ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, उसके बाद इस जगत में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। क्या आपने इस मनोवृत्ति को देख रहे हैं? यही माया के द्वारा उत्पन्न मनोवृत्ति है। हमारे को एक के बाद एक प्रॉब्लम देती रहेगी और सोचेंगे इतना बुरा नहीं है, बस इसको ठीक कर लेता हूं, उसके बाद सब सही हो जाएगा। क्या इस मनोवृत्ति को देख पा रहे हैं आप? लेकिन हम मनोवृत्ति क्या होनी चाहिए? मैं किसी भी चीज से यहाँ पे सुखी नहीं हो सकता, किसी भी चीज से। भौतिक कोई भी वस्तु मेरे को स्पर्श ही नहीं करती है। ठीक है, तो ऐसा व्यक्ति भगवान के पास जा पाएगा। जो लोग ज्ञान के चक्षुओं से शरीर तथा शरीर के ज्ञाता के अंतर को देखते हैं और भव बंधन से मुक्ति की विधि को भी जानते हैं, उन्हें परम लक्ष्य प्राप्त होता है। प्रभुपाद जी का प्रवचन अभी मैं सुन रहा था, भक्ति केवल सेंटिमेंट की बात नहीं है। प्रभुपाद जी का लेक्चर मेरे पास अभी मैं सुन ही रहा हूँ, उसकी रिकॉर्डिंग फिर भेज सकता हूँ। एक्चुअली वो जो सुबह बता रहा था वही उसका नेक्स्ट भाग पढ़ रहा, सुन रहा था। सेंटिमेंट से भक्ति करना, केवल सेंटिमेंट से भक्ति करने वाला व्यक्ति काफी संभावना है कि वह भक्ति को छोड़ देगा। भावुकता से केवल भक्ति कर रहा है तो जहाँ कुछ थोड़ा कष्ट आएगा तो भक्ति के विज्ञान को नहीं समझा है तो फिर वह उसको छोड़ देगा। और इसीलिए भगवान का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है, भक्ति का विज्ञान होना बहुत आवश्यक है कि भक्ति क्या करना है, कैसे करना है, और कष्ट आए तो उसको किस मनोवृत्ति से ग्रहण करना है, है कि नहीं? डज इट मेक सेंस? इतना ज्ञान तो होना चाहिए। अरे चेक में, अरे इसमें तो कुछ पैसे हैं नहीं, इसमें तो कोई लिखा है दस हजार रुपया, अरे फालतू है, डस्टबिन में डाल दो। आप समझ पाए मेरी बात? समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूं? लेकिन जिसको ज्ञान है वो बैंक में जाकर के उसको भुना लेगा। ठीक है, धीरे धीरे देखेंगे कि धर्म ग्रंथ यानी भगवत गीता, भागवत को पढ़ेंगे तो पग पग पे आपको उसकी शिक्षा भगवान प्रेरित करेंगे हृदय में कि कैसे बर्ताव करना चाहिए। गीता भूषण टीका, आखिरी श्लोक है तेरहवें अध्याय का।
इस अध्याय का उपसंहार करते हुए भगवान इस ज्ञान को फल, इस ज्ञान के फल को कह रहे हैं, क्यों मेहनत की जाए, तेरहवें अध्याय को क्यों पढ़ा जाए, क्यों समझने की क्या क्या ज़रूरत है, क्यों इतना कठिन कठिन बातें बोली जा रही हैं, विकार और प्रकृति और क्षेत्र क्षेत्र के सब क्यों कहा जाए? तो उसके फल को भगवान कह रहे हैं, अंतरम, अर्थात जो जीव भगवान और प्रकृति रूपी क्षेत्र के भेद को भेद देखने में समर्थ ज्ञान के चक्षुओं से मेरे द्वारा कहे गए तरीके से जानते हैं। ये लाइन समझ में आई? क्या जीव प्रकृति, सॉरी, जीव प्रकृति है? जीव कभी भी प्रकृति नहीं है। तो जीव और प्रकृति में भेद है, लेकिन क्या मेरे पास भेद देखने की शक्ति है? अरे नहीं नहीं, ये <laughs> ये प्रश्न अपने को करना चाहिए। भेद तो हमेशा ही है। आप <laughs> ठीक है कि नहीं? नहीं है तो सीखना है। समझ रहे हैं? अरे भाई कोई नया मैकेनिक है तो मैकेनिक, शातिर मैकेनिक से सीखेगा ना कि क्या मशीन को देख करके मैं कैसे समझ लूँ? जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, मेरे बाबा जी बाबा जी मतलब ग्रैंडफादर, तो वो क्या कहते हैं उसको, इंजन चलाते थे। तो इतने एक्सपर्ट हो गए चलाते चलाते कि बस उसकी आवाज़ से मालूम कर लेते थे कि क्या प्रॉब्लम है। मुझे बड़ा आश्चर्य होता था। आपने सुना ऐसे लोगों को? खाली उस गाड़ी की आवाज़ सुनेंगे, समझ आएँगे ये प्रॉब्लम है। <laughs> वृत्तांत तो खैर एक अलग बात है, लेकिन तो ये कहता है ज्ञान चक्षु। हम प्रभुपाद को बोलते हैं, हम लोग देख रहे हैं कि मशीन खराब है, इसका अर्थ ये नहीं कि हम देख पा रहे हैं, हम देख रहे हैं मशीन खराब है, लेकिन हमारे पास ये ज्ञान नहीं कि क्यों खराब है। ये आप लोगों को लगता होगा प्रभु जी आप ये बात हज़ार बार बोलो, कोई नया पॉइंट तो बोलो। जब कोई व्यक्ति बहुत भौतिक रूप से आसक्त है, मेरी, मैं लोगों की डीलिंग्स में आप धीरे धीरे इसको महसूस करने लगा हूँ। आपको आकर वो कुछ बोल रहा है, एक मैं बताया था ना, मैं प्रसाद ले रहा था, व्यक्ति आके बैठ गया, कुछ भी बोलता जा रहा है वो, कुछ भी बोलता जा रहा है कि प्रभु जी एक हज़ार ब्रह्मचारी यहाँ वेट कर रहे हैं प्रसाद पाने के लिए। हमने कहा मंदिर में तो डेढ़ सौ ही ब्रह्मचारी हैं। <laughs> या मतलब ठीक है, बोलो कि डेढ़ सौ लोग वेट कर रहे हैं, और आप किसको बोल रहे हो? जो ब्रह्मचारी के आश्रम के मतलब काउंसिल के व्यक्ति है, उसको बोल रहे हैं कि एक हज़ार ब्रह्मचारी ने, समझ रहे हैं? Then you don't blame that person. उस व्यक्ति का दोष नहीं देखते हैं, क्या दिखता है? रजोगुण। रजोगुण बढ़ा हुआ है, इस कारण से समझ ही नहीं आ रहा वो बोल क्या रहा है। ये इस भौतिक जगत में रहने के में बहुत सुविधा करता है। मुझे एक बहुत सीनियर डिवोटी ने बोला, Bhagavad Gita is a surviving manual in this material world. अब मुझे समझ में आता है वो बात क्यों कह रहे थे। हर व्यक्ति आपसे कोई बर्ताव कर रहा है, कुछ कर रहा है, हमको लगता है कि बिल्कुल इंडिपेंडेंट स्वतंत्र है और वह जान रहा है कि आपसे क्या बोल रहा है, क्या कर रहा है, लेकिन एक्चुअली वास्तविक रूप से वह पूरी तरह गुणों के प्रभाव में है।
ठीक है ना? तो ज्ञान के चक्षु ये डेवलप करना ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से जो जानते हैं, जीव के भगवान और प्रकृति के भेद को जानते हैं और भेद को देखने में समर्थ ज्ञान के चक्षुओं को जानते हैं और जो प्रकृति से जीवों की मुक्ति के साधन को जानते हैं, भूत प्रकृति मोक्षम जिसका प्रारंभ अमानित्व आदि श्लोक में हुआ था, तो ऐसे व्यक्ति मेरे परम आकर्षक धाम को जाते हैं जो प्रकृति के परे है और जिसे आध्यात्मिक आकाश कहा जाता है। ये लाइन समझ में आई? इसका अर्थ क्या है? आपको याद होगा अमानित्व अदम्बित्व वाले श्लोक में जिन आठ श्लोक नंबर आठ से और बारह में किस विषय का वर्णन हुआ है, किसी को याद आ रहा है? ज्ञान का। और ज्ञान का अर्थ क्या था? यस, जिससे हम लोग क्षेत्रज्ञ को समझ पाते हैं, ज्ञेय को समझ पाते हैं। तो कह रहे हैं कि जो व्यक्ति समझता है कि ये सब ज्ञान के साधन है और उनका अनुशीलन करता है, तो ऐसा स्वाभाविक सी बात है वह समझ पाएगा क्षेत्रज्ञ कौन है, जीव कौन है, भगवान कौन है, और भगवान के धाम चला जाएगा। मेक सेंस? बहुत सिंपल है। जीव और भगवान दोनों ही शरीर में स्थित हैं। देखिए, आप लोगों को बातें आसान इसलिए लग रही हैं क्योंकि भगवत गीता रोज सुन रहे हैं। एक भक्त तो मुझे, हमारे स्टूडेंट रह चुके हैं या अभी भी कह सकते हैं, तो वो नौकरी करने लग गए हैं और बीच में वो आए थे, हम लोग जब उस दिन कुछ किए थे ना, मैराथन किए थे वहाँ पे मंदिर में, रिट्रीट में किए थे, तो कह रहे थे प्रभु जी मेरे दिमाग में घुस नहीं रहा है सब बातें। वही लड़का, वही भक्त जो तुरंत पकड़ लेता था बातों को जब कॉलेज में थे। इतना आसान मत समझिए, ये जो दूषण है भौतिक शब्दों का जिसमें हम लोग रहते हैं, वो हमारी बुद्धि को बिल्कुल भ्रमित कर देता है। तो ये सूक्ष्म बातें समझ में नहीं आती जो आपको बहुत आसान लग रही। और कभी विचार कीजिए कि कितने लोगों को रोज भगवत गीता सुनने का मौका मिलता है। हम ही दुर्भाग्यशाली लोग हैं जो हमको मिलता है, रोज रोज आके परेशान होना पड़ता है। <laughs> काश नहीं होते <laughs> कि नहीं, ऐसा हम सोच सकते हैं, लेकिन हमारा परम भाग्य जो है हम इस प्रकार से सुन पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं। और भगवान प्रभुपाद बोलते हैं इस बात को कि भगवान जब कोई गीता पढ़ता है तो भगवान क्या सोचते हैं, अरे कोई तो इस जगत में गीता पढ़ नहीं रहा है, देखो ये तो गीता पढ़ रहा है। भगवान बड़े प्रसन्न हो जाते हैं जब हम भगवत गीता पढ़ते हैं। ज्ञान क्या है, भगवान गीता में सातवें अध्याय में क्या बोलते हैं इसको, ज्ञानी मेरे को बहुत प्रिय है, तेषाम ज्ञानी नित्य युक्ता एक भक्तिर विशिष्यते, प्रियो ही ज्ञानी न अत्यर्थम, अत्यंत प्रिय है ज्ञानी मुझे। तो इस प्रकार का ज्ञानी जो भगवत गीता के ज्ञान से युक्त है, इसलिए इसको पढ़ना चाहिए। जीव और भगवान दोनों ही शरीर में स्थित हैं। जीव शरीर के गुणों से आसक्त होने के कारण बंधन में हो जाता है, परंतु यह यदि वह भगवान को समझ जाता है तो वह मुक्त हो जाता है। यह इस ज्ञान, सॉरी, इस ज्ञान को क्या लिखा हुआ है, इस ज्ञान को इस तेरहवें अध्याय में दिया गया है।
और गुणों से बंधने का कारण क्या है? अनादिकाल से बंधा हुआ है, आसक्त है। और ये व्यवस्था किसने बनाई है? भगवान ने बनाई है, क्योंकि भगवान से विद्रोह किया हुआ है जीव। तेर तात्पर्य प्रभुपाद जी का इस तेरहवें अध्याय का तात्पर्य यही है कि मनुष्य को शरीर, शरीर के स्वामी तथा परमात्मा के अंतर को समझना चाहिए। शरीर के स्वामी मतलब जीवात्मा। उसे श्लोक आठ से लेकर बारह तक में वर्णित मुक्ति की विधि को जानना चाहिए, तभी वह परम गति को प्राप्त हो सकता है। हम लोग को श्लोक भी याद है, अमानित्वा धम्बित्वा अहिंसा शांतिरार्जवम। एक ही श्लोक याद है, बाकी तो याद ही नहीं है। आगे क्या है? तो देखिए, लेकिन एक अच्छी बात है, भक्तिर अव्यभिचारिणी। अव्यभिचारिणी भक्ति अगर याद रहे, उसमें संलग्न रहे, तो बाकी सारे गुण, सारा ज्ञान अपने आप प्रकट हो जाते हैं। ठीक है, श्रद्धालु को चाहिए कि, कोई प्रश्न है किसी भक्त का? हाँ। श्रद्धालु को चाहिए कि सर्वप्रथम वह ईश्वर का श्रवण करने के लिए सत्संगति करे और धीरे धीरे प्रबुद्ध बने। प्रभुपाद बहुत सुंदर बात बोल रहे हैं कि कैसे व्यक्ति को ज्ञान चक्षु आएगा। जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया था, आ, कोई मैकेनिक बनना चाहता है तो कैसे मैकेनिक बनेगा? किसी शातिर एक्सपर्ट मैकेनिक का उसको संग करना पड़ेगा। केवल किताब पढ़ करके नहीं समझ सकता वो, केवल किताब पढ़ करके नहीं समझ सकता। किताब पढ़ के कोई मृदंग नहीं बजा सकता। केवल किताब पढ़ के आप कुछ नहीं कर सकते। आपको शा, शागिर्द, नहीं नहीं, उर्दू में कहते हैं शागिर्दगी, शागिर्द बनना पड़ता है, चेला बनना पड़ता है, शरणागत होना चाहिए। यस, इस प्रकार से होना चाहिए। और श्रवण करे। प्राय हम लोग श्रवण को सेवा नहीं मानते हैं, और श्रवण ही सारी सेवाओं का आधार है। अरे प्रभु जी, श्रवण क्लास में नहीं आऊँगा, क्यों? सेवा कर रहा हूं। ये कैसे पता चला कि तुम सेवा कर रहे हो? कभी सोचा आपने? ये कैसे मालूम चला कि तुम काम नहीं कर रहे हो, तुम सेवा कर रहे हो? सुन कर कर। ये बहुत, और धीरे धीरे प्रबुद्ध बने। धीरे धीरे मतलब ऐसा नहीं कि एक ही बार में सब कुछ समझ में आ जाएगा। बार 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 सुनेंगे तो ये बातें समझ में आती है। जैसे ज्ञान शक्ति क्या है साहिल? आप <laughs> देखिए, अभी 20 मिनट पहले ज्ञान शक्ति याद थी आपको? ज्ञान शक्ति मतलब मैं हूं और मैं अन्य से भिन्न हूं। वैसे आपने गलत नहीं बोला। ज्ञान शक्ति मतलब जिसके द्वारा ज्ञान प्राप्त हो सके, ये अवेयरनेस कि मैं हूं, तभी तो आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हो। गलत नहीं बोला, लेकिन जो डेफिनेशन थी भूल गए कि नहीं भूल गए? लेकिन इसीलिए बार बार प्रभुपाद तात्पर्य में इसलिए बार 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 रिपीट कर रहे हैं कि रिपीटेशन करने से व्यक्ति की बातें हृदय में समझ में आती धीरे धीरे। कोई बात नहीं, सब ये शुरुआत है, सबके संग होता है, घबराइए मत।
यदि गुरु स्वीकार कर लिया जाए तो पदार्थ तथा आत्मा के अंतर को समझा जा सकता है और वही अग्रिम आत्म साक्षात्कार के लिए शुभारंभ बन जाता है। इसका अर्थ समझिए। देखिए, पहली बात तो हमने कई बार समझा चुके हैं, गुरु का कर्तव्य है कि हमको संबंध ज्ञान दे कि हम हैं कौन। अगर हम यही सोचते रहेंगे कि शरीर है तो केवल शरीर की आवश्यकताओं के लिए भगवान का भजन करते रहेंगे। और प्राय ऐसे गुरु होते ही हैं कि बेटा क्या क्या चीज़ छोड़ना चाहते हो? लौकी छोड़ना चाहता हूँ या करेला छोड़ना चाहता हूँ, ठीक है बेटा ये छोड़ दो। वाकई ऐसे लोग होते हैं, वाकई ऐसे होते हैं। बैगन छोड़ना क्यों? उसे खुद को बैगन पसंद है, लेकिन दारू पसंद है, दारू नहीं छोड़ेगा वो। मज़ाक के लिए नहीं बोल रहा हूँ, वाकई ऐसे लोग होते हैं बहुत सारे। और ऐसे लोग कभी नहीं बोलेंगे चाय छोड़ दो, ये छोड़ दो, तो वो तो कहेगा गुरुजी आपको ही छोड़ देंगे, लेकिन हम ये चाय शराब नहीं छोड़ेंगे। तो यानी कि गुरुजी नहीं समझ पा रहे हैं खुद पदार्थ और आत्मा का अंतर। ये हम लोग, आप लोग पता नहीं कितना समझते हैं, मैं तो बहुत अपने आप को भाग्यवान मानता हूँ कि इस प्रकार का ज्ञान, और वो भी मैं जानता भी नहीं था कि ऐसा ज्ञान एग्जिस्ट करता है, फिर भी ऐसे ज्ञान के संपर्क में आए हैं। इसलिए इसको बहुत, दूसरों की तो बात छोड़िए, अपने कल्याण के लिए बहुत पकड़ के धारण कर लेना चाहिए। समझ रहे हैं इस बात को? पता नहीं कितना समझ रहे हैं, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है। कभी सोचिएगा, हम इस ज्ञान, हम पता नहीं था कि प्रभुपाद जिसकी भगवत गीता ऐसा कुछ है, इस तरह कोई ज्ञान है, भागवत है, कोई जीव गोस्वामी पाद है, कोई चक्रवर्ती पाद है, ऐसा कुछ भी पता नहीं था। लेकिन भगवान की कृपा से आज हमको सब सामने हमारे आ रहे हैं, इनकी शिक्षा हमको प्राप्त हो रही है। गुरु अनेक प्रकार के उपदेशों से अपने शिष्यों को देहात्म बुद्धि से मुक्त होने की शिक्षा देता है, लेकिन शिक्षा ग्रहण करने के लिए क्लास में आना होता है। क्लास में नहीं आएँगे तो कैसे बताएँगे? कभी-कभी देखिए प्रवचनों में कठोर बात निकलती है, लेकिन वे हमारी विषय आसक्ति को काटने के लिए ही होती है। इसको सहन करना चाहिए। जैसे कि हम लोग अगर ऐसे भी मेरे सामने एक भक्त आए थे, उनकी आँख में कुछ आँख लाल थी, तो एक भक्त ने कहा नयन ज्योति ले जाइए। वो जानते हैं कि नयन ज्योति जब आँख में डालेंगे तो एकदम जोर से चल चरचराएगी, लेकिन ये जानते हैं बहुत तेज चरचराती है, लेकिन जानते हैं कि इसके बाद इसकी आँखें ठीक हो जाएँगी। प्रैक्टिकल चीजों से बहुत सारी शिक्षा प्राप्त हो जाती है। आज जैसे मैंने परसों एक भक्त को डांटा था, तो देर में क्यों उठते हो, वापस घर भेज दूँगा। आज पूछा तो साढ़े छह बजे, पहले वो सात बजे उठे थे, आज साढ़े छह बजे माला कर लिया। इतना प्रसन्नता हुई, बहुत अच्छा लगा। आप, आपका स्पेशल हो, आप ही हो, बस आप ही के अलावा किसी को नहीं बोलता मैं। तो हो सकता है कि उस समय चिड़चिड़ाहट लग रही है, लेकिन समझिए बात कि हमारे कल्याण के लिए बात बोली जा रही है। समझ रहे हैं मेरी बात?
अभी मैं नाम नहीं बताऊँगा, गेस करते रहो किसके बारे में बोल रहा हूँ, <laughs> ठीक है? लेकिन बहुत प्रसन्नता होती है जब भक्त लोग अच्छे से जप करते हैं, सीरियस होते हैं भक्ति में, क्योंकि वह भगवान के धाम की तरफ़ जा रहे हैं। एक एक नाम अनंत जन्मों के पाप काट रहा है। एक बहुत विनोद की बात है, सार्वभौम प्रभु बता रहे थे, कह रहे थे कि एक व्यक्ति बोल रहा था, कुछ तो था, भगवान भगवान ने भगवान से प्रार्थना कर रहा था, कुछ तो बोल रहा था कि भगवान कलयुग में जो भी हरि कृष्ण मंत्र बोलेगा उसको वो मुक्त हो जाए। भगवान ने कहा हाँ ठीक है। तो कलयुग वहीं पड़ा पड़ा मुस्कुरा रहा था, कह रहा था मैं बोलने ही नहीं दूँगा। <laughs> बोलेगा तब तो मुक्त होगा ना, मैं बोलने ही नहीं दूँगा। और आप अपनी चेतना को देखिए, सुबह कितनी आसानी से हरे कृष्ण मंत्र हो जाता है। और वो दो माला आप कहो कि मैं और एक्स्ट्रा कर लूँ तो दिन में दिन भर आपका मन बोलता रहेगा नहीं अभी नहीं ये कर लो, अभी नहीं वो कर लो, फ़ोन आ जाएगा, ये आ जाएगा, वो आ जाएगा। तो अपने जीवन में मैं आप लोगों की करबद्ध प्रार्थना कर रहा हूँ, सुबह उठ करके बढ़िया से माला करने का प्रयास करें, आपके जीवन में सफल हो जाएँगे और मृत्यु के समय देखिए क्या फल प्राप्त होता है। सब कुछ भूल जाएँगे जो कष्ट जीवन में भोगा आपने, कुछ भी नहीं भोगा, कोई मतलब नहीं अगर भगवत प्राप्ति हो गई तो। ठीक है, तो इसलिए प्रयास कीजिए इस बात को अपने ग्रहण, इसमें ग्रहण करने के लिए। उदाहरणार्थ भगवत गीता में कृष्ण अर्जुन को भौतिक भावनाओं से मुक्त होने के लिए शिक्षा देते हैं। तो ये शिक्षा अर्जुन को खराब लग रही थी शुरुआत में कि मैं कैसे युद्ध कर सकता हूं अपने गुरु से इत्यादि, लेकिन फिर भी उन्होंने वह शिक्षा को सुन करके मोह को त्याग दिए और बड़ी दृढ़ता से भगवान का भजन करने के लिए वो उद्यत हुए। मनुष्य यह तो समझ सकता है कि यह शरीर पदार्थ है और इसे 24 तत्वों से विश्लेषित किया जा सकता है। 24 तत्वों की बात अब नहीं करेंगे, पहले बोल चुके हैं। शरीर स्थूल अभिव्यक्ति है। स्थूल अभिव्यक्ति है मतलब जो दिख रहा है, मोटा मोटा दिख रहा है। और मन तथा मनोवैज्ञानिक प्रभाव सूक्ष्म अभिव्यक्ति है। मनोवैज्ञानिक प्रभाव मतलब इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, इस प्रकार से शोक, मोह, ये सब मन के विकार होना है। जीवन के लक्षण इन्हीं तत्वों की अंतःक्रिया या विकार हैं, किंतु इनसे भी ऊपर आत्मा और परमात्मा है। आत्मा यानी कि अगर जैसे कि आप फैन मूव कर रहा है तो आप समझ लो करंट है, तो उसी प्रकार से यहाँ पे मन चालित हो रहा है, शरीर में विकार हो रहे हैं, तो उसका मतलब समझ लिया, इससे दिखता है कि आदमी जिंदा है, ये कहने के बात। आत्मा तथा परमात्मा दो हैं। यह भौतिक जगत आत्मा तथा 24 तत्वों के संयोग से कार्यशील है। ये सब बातें समझ में आ रही है ना? हाँ, जल्दी क्लास खत्म होगी। हाँ बोलते रहो, समझ में आ रहा है? ठीक, वेरी गुड बॉय। कर्मेंद्रिय, ज्ञानेन्द्रिय इत्यादि। जो संपूर्ण भौतिक जगत की इस रचना को आत्मा तथा तत्वों के संयोग से हुई मानता है और परमात्मा की स्थिति को भी देखता है, वही वैकुंठ लोक जाने का अधिकारी बन पाता है।
हम लोग के लिए इतना आसान है क्योंकि प्रभुपाद की कृपा है, नहीं तो सभी लोग आत्मा को परमात्मा ही मानते रहते हैं, या आत्मा सोचते रहते हैं कि हम आत्मा परमात्मा बन जाएगी, या सोचते रहते हैं कि परमात्मा निराकार है, या सोचते रहते हैं कि ब्रह्म से परमात्मा निकल के आए। ऐसे हजार तरह के कंफ्यूजन रहते हैं। अहम ब्रह्मास्मि का अर्थ है कि मैं ब्रह्म हूं, लेकिन अहम अहम नॉट पर ब्रह्मास्मि, मैं पर ब्रह्म नहीं हूं। मैं ब्रह्म हूं मतलब मैं शरीर से भिन्न हूं, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि मैं भगवान हूं। नहीं, मैं ब्रह्मा नहीं हूं, ब्रह्मा नहीं हूं। अहम ब्रह्मास्मि मतलब आपको बताया गया था बृहत, बृह, बृह धातु से आया है, इसका मतलब है महान। तो आत्मा के आठ महान गुण हैं, हमने चर्चा किया था कल उसकी। तो इस कारण से आत्मा को ब्रह्म कहा जाता है, लेकिन परब्रह्म नहीं है, अनंत नहीं है वो। ये बातें चिंतन तथा साक्षात्कार की हैं। अनंत का नहीं, अनंत नहीं मतलब गुण की मात्रा की दृष्टि से जीव अनंत नहीं है, नंबर की दृष्टि से अनंत है, लेकिन ऐसा नहीं कि मैं सब जगह हूं। मनुष्य को चाहिए कि गुरु की सहायता से इस अध्याय को भली भांति समझ ले। इस प्रकार श्रीमद् भगवद गीता के तेरहवें अध्याय प्रकृति पुरुष तथा चेतना का भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुआ। अगला अध्याय है गुणों के बारे में, बहुत रोचक चर्चा होगी, तो उसके लिए आप लोग कल आइएगा। कोई प्रश्न अगर किसी भक्त का जूम पे है तो हम लिख सकते हैं। एक minute, I don't think there is any questions today chats में। दुनिया में हम अगर शुभ अशुभ मानते हैं तो शुभ किसको माना जाए? ये बहुत अच्छा प्रश्न है। भौतिक दुनिया में हम अगर शुभ अशुभ मानते हैं तो किसको शुभ माना जाए? देखिए, जीव के लिए कोई भी वस्तु जो उसको भक्ति से विमुख करे वह अशुभ है, और कोई भी वस्तु जो उसे भगवान की ओर लेके जाए वह उसके लिए शुभ है। ये सीधा सीधा अर्थ है। आ, ये क्या कह रहे हैं? भगवान किसको संबोधित करते हैं? भारत। भारत श्रेष्ठ बोलकर अर्जुन को, भरत श्रेष्ठ। हाँ, तो भरत मतलब भरत राजा हुए थे, उन्हीं के राज्य में ये सारे आए थे, तो इसलिए भरत श्रेष्ठ मतलब उनको भारत, भरतवंशी कहा जाता है, भरतवंशियों में श्रेष्ठ कहा जाता है। ठीक है, तो सभी लोग का धन्यवाद, आप लोग आए। और कल सुबह भागवत क्लास में आप लोग आ सकते हैं आठ बजे, सुबह आठ बजे, अभी तो है ना समय। और कोई प्रश्न है किसी का? नहीं। आठ गुण कौन से होते हैं? ओ चलिए याद करा लेते हैं। आठ गुण आत्मा के हैं: पाप नहीं करना, भूख नहीं लगना, प्यास नहीं लगना, बुढ़ापा नहीं होना। धीरे धीरे चार तक पहुंचते हैं, अभी आत्मा गुण याद नहीं आ रहे। और बुढ़ापा था, मृत्यु नहीं होना, पांच। अरे रुक जाओ भाई, जन्म मृत्यु जरा बात, मृत्यु नहीं होना, सत्य संकल्प, सत्य काम, और एक और भूल गया, ये मेरा गुण है। फिर से याद किया जाए, अपाप विध, पाप से प्रभावित नहीं होना, और भूख नहीं हाँ सही कह रहे हैं। यस, जन्म नहीं लेती है आत्मा, कभी जन्म नहीं लेती है। ये रह गया था। अरे प्रभु आप तो गलत कभी बोल ही नहीं सकते। और उसके बाद भूख नहीं होना, प्यास नहीं लगना, बुढ़ापा नहीं आना, मृत्यु नहीं होना, सत्य संकल्प, सत्य काम। तो ये आठ गुण आत्मा के होते हैं। और इस समय देखिए कितनी दुर्गति है। भूख भी लगती है, प्यास भी लगती है, डर लग रहा है मर ना जाए, और लगता है हैप्पी बर्थडे हुआ हमारा। किस प्रकार से आत्मा का, अपने शरीर के धर्मों को हम अपने पर आरोपित कर लेते हैं। ठीक है, ओके, तो यहाँ रुकते हैं। हरे कृष्णा। हम लोग अभी इंग्लिश क्लास करेंगे, अगर कोई भक्त रुकना चाहते हैं उसके तो रुक सकते हैं।